क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, हमें इसमें भी यही वाला फॉर्मूला यूज़ करना है, है ना, क्योंकि ऊपर एक लीनियर इक्वेशन है, नीचे एक क्वाड्रेटिक इक्वेशन है, ठीक है। तो कर चुके हैं हम दो बार इसको यूज़, तो अब हम इससे काफ़ी फ्रेंडली हो चुके हैं। तो हमें क्या करना है, पहले जो भी ऊपर होता है हमारे पास लीनियर इक्वेशन, उसको हम इक्वल पुट करते हैं ए डिफ्रेंसिएशन ऑफ जो नीचे डिनोमिनेटर में हमारे क्वाड्रेटिक इक्वेशन होता है, यहाँ पे क्या है four x minus x square plus b करते हैं। ए बी हमारे कॉन्स्टेंट टर्म है जिनकी वैल्यू हमें फाइंड करनी है, तो कर लेते हैं फाइंड। तो इसको डिफ्रेंशिएट करो, क्या वैल्यू मिलेगी आपको, ए इंटू में फोर एक्स का फोर मिल जाएगा और एक्स स्क्वायर का माइनस टू एक्स आ जाएगा प्लस बी। ओके, अब कंपेयर कर लो दोनों को, पहले मल्टीप्लाई कर देते हैं थोड़ा सा और इसको, तो ये आ जाएगा हमारे पास four a minus two a x plus b. अब कंपेयर कर लो इसको, इसको एक्स से एक्स कंपेयर कर लो और बाकी कॉन्स्टेंट टर्म से कॉन्स्टेंट टर्म कंपेयर करते हैं, तो कंपेयर कर लो ऑन कंपेयरिंग बोथ साइड, ये और ये, ठीक है। तो क्या वैल्यू मिलेगी मुझे, एक्स is equal to क्या मिलेगा, एक्स यहाँ पे टू ए एक्स है, यहाँ पे एक्स है, तो minus two a is equal to क्या मिल रहा है मुझे वन, तो minus two a is equal to one. तो यहाँ से मुझे ए की वैल्यू क्या मिलेगी, minus one by two. A हमने फाइंड कर लिया, बी फाइंड करते हैं, तो यहाँ पे क्या है four a plus b, four a plus b is equal to two, तो टू, तो यहाँ से मुझे बी की वैल्यू मिल रही है टू माइनस फोर ए, और ये इक्वल होगा हमारा टू माइनस ए हमारे पास माइनस वन बाई टू, तो फोर इंटू में माइनस वन बाई टू ये कैंसिल हो गया, तो बची क्या मेरे पास टू प्लस टू मतलब फोर, बी हमें मिल गई फोर। ओके, ए हमें मिल गई माइनस वन बाई टू, तो इसमें पुट कर दो इक्वेशन में, तो यहाँ से हमें x प्लस टू की जो वैल्यू मिल रही है वो मिल रही है, ए की वैल्यू हमने निकाली माइनस वन बाई टू, तो minus one by two into में four minus two x plus b हमारे पास फोर है तो प्लस बी। तो हमने x प्लस टू की वैल्यू फाइंड की है तो उसमें पुट कर दो, ठीक है। तो जैसा हम हर बार करते हैं वैसे कर रहे हैं। तो integration of x plus two की जगह पे लिखने वाला हूँ मैं ये वाला पूरी value minus one by two four minus two x plus four, divide में क्या है हमारे पास under root four x minus x square d x. Separate कर लेते हैं इसे अब, तो integration of minus one by two बाहर निकालो, कांस्टेंट टर्म है हमारे पास ये, तो four minus two x divide में under root four x minus x square d x, plus है तो प्लस फोर बाहर निकाल लेते हैं, तो वन ओवर में under root Four x minus x square d x. Okay, ये हमारा आई है, इसको हम I one late कर लेते हैं, इसको हम आई टू लेट कर लेते हैं। हमें I find करना है जो कि हमारा I one plus I two है, तो कर लेते हैं। तो पहले I one solve करते हैं। तो I one क्या आएगा हमारे पास, माइनस वन बाय टू को हमें इंटीग्रेट करना है four minus two x over में under root four x minus x square d x को। सिंपल सी बात है, हमेशा जो करते आए हैं वही करना है हमें। नीचे को टी लेट कर लो, आपका ऊपर वाला कैंसिल हो जाएगा। तो यहाँ कर लेता हूँ, तो लेट कर लेते हैं four x minus x square is equal to t on differentiating both side क्या वैल्यू मिलेगी मुझे, four minus two x d x is equal to d t, है ना। तो यहाँ से डी एक्स की वैल्यू क्या फाइंड हुई मेरे पास, d x is equal to क्या आएगी, डी टी डिवाइड में four minus two x, put कर दो इसमें, तो I one की वैल्यू हमें मिल जाएगी, जो कि मिलेगी हमें minus one by two integration of four minus two x divide में अंडर रूट, इसको हमने टी लेट किया है तो टी इंटू में डी एक्स की वैल्यू क्या आई है हमारे पास, डी टी डिवाइड में फोर माइनस ये एक्स है, four minus two x cancel हो गया, तो वैल्यू मिली हमें minus one by two integration of one over में under root t d t, जो कि आती है हमारे पास minus one by two, one by under root का इंटीग्रेशन आता है हमारे पास two under root t plus c one कर देते हैं, प्लस सी वन, ये कैंसिल हो गया, तो हमें वैल्यू क्या मिली, minus under root t plus c one. अब टी की वैल्यू पुट कर दो जो लेट की थी आपने ये, तो minus under root four x minus x square plus c one. Okay, ये हमने I one find कर लिया। अब आई टू और फाइंड कर लो। आई टू क्या है हमारे पास, आई टू है हमारे पास four integration of one over में under root four x minus x square d x, यही वैल्यू है हमारे पास, है ना। इसको सॉल्व कर लोगे आराम से, बहुत बार कर चुके हैं हम एक्सरसाइज में, तो मुझे लगता है आप खुद भी कर सकते हो, चाहो तो आप वीडियो पॉज करके खुद ट्राई कर सकते हो। इसको मैं लिख सकता हूँ माइनस कॉमन निकाल के एक्स स्क्वायर माइनस का फोर एक्स, ठीक है। हम क्या करते हैं, एक्स के कोफिशिएंट को टू से डिवाइड करते हैं, तो फोर को टू से डिवाइड करेंगे तो टू आएगी का होल स्क्वायर, मतलब देखो कोफिशिएंट ऑफ एक्स को हम कोफिशिएंट ऑफ एक्स को हम टू से डिवाइड करके होल स्क्वायर निकालते हैं, तो मतलब हमें मिलेगी टू मिलेगी, टू का होल स्क्वायर मिलेगा, मतलब टू का होल स्क्वायर हमें ऐड करना है और माइनस कर देना है इसमें, है ना। ऐसे ही करते हैं हम हर बार।
यहाँ पे डी एक्स आ गया। तो अभी किस फॉर्म में आ चुकी है, four integration of one over में under root a square plus b square minus two a b, है ना, ए माइनस बी का फॉर्मूला होता है। तो इसको मैं लिख सकता हूँ टू का whole square minus x minus two का होल स्क्वायर डी एक्स, है ना। ये वाला टू का whole square minus x minus two का होल स्क्वायर, मैंने बस माइनस वाला वापस मल्टीप्लाई कर दिया तो a square minus x square हो गया हमारा, ठीक है। अब ये कौन सा फॉर्मूला यूज़ हो रहा है इसमें बताओ याद करके, ये वाला यूज़ हो रहा है कि नहीं हो रहा, a square minus x square जो कि इक्वल होता है हमारा फोर इंटू में क्या आएगा हमारे पास साइन इनवर्स, तो साइन इनवर्स एक्स क्या है हमारे पास x minus two, x minus two over a, a हमारे पास टू है over two plus c two करेंगे इसमें हम, क्योंकि सी वन हमने कर चुके हैं तो सी टू, ओके। तो ये हमारे पास आई टू आ गया, हमने I one find कर ही रखा है, तो हम क्या करेंगे I is equal to I one plus I two, है ना, I one plus I two, I one हमने निकाल रखा है, आई टू हमने निकाल रखा है, पुट कर लो आप, आपका आंसर कंप्लीट हो जाएगा। ओके, ऐसे करना है और हमेशा की तरह फिर से एक बार इसको देख लो। ओके।